नमस्कार शिक्षार्थियों, आप सभी का स्वागत है NIOS के स्टूडियो में और स्वयं के प्रोग्राम में। पिछले अध्याय में हमने संदर्भ स्रोतों के विषय में जाना, उनकी परिभाषा को जाना, उनके महत्व को जाना, उनके प्रकारों को जाना, जिसमें विश्वकोश, डिक्शनरी, वर्ल्ड डिक्शनरी, एल्मानक, पंचांग इत्यादि के विषय में हमने जाना। अब हम इस इलेक्ट्रॉनिक संसाधनों के विषय में जानेंगे। इलेक्ट्रॉनिक संसाधन क्या हैं, उनका महत्व क्या है और उनके प्रकार क्या हैं। इंटरनेट के आगमन ने लोगों तथा संस्थाओं के कार्य संचालन को नाटकीय ढंग से परिवर्तित किया है। इसके परिणाम स्वरूप ग्रंथालयों के कार्यों में तथा अपने पाठकों को सेवाएँ प्रदान करने में बहुत अधिक परिवर्तन आया है। पर वर्तमान में ग्रंथालय ई रूप में पुस्तकों, पत्रिकाओं, समाचार पत्रों, शोध ग्रंथों एवं शोध प्रबंध के इन प्रारूपों के विशेषांक को खरीदने में व्यवस्थित एवं प्रदर्शित करने में व्यस्त हैं। यह उपयोक्ताओं के सूचना जानने के व्यवहार में परिवर्तन के कारण है। पाठकों की नई पीढ़ी ऑनलाइन ई संसाधनों को चुनती है क्योंकि यह माउस का बटन दबाते ही सभी सूचनाएँ प्राप्त कर लेना चाहती है। इन ई संसाधनों की कुछ नैसर्गिक विशेषताएँ हैं जो पाठकों को सुविधा उपलब्ध कराती हैं। ई संसाधन ऐसी सामग्री है, ई संसाधन का अर्थ इलेक्ट्रॉनिक संसाधन। इलेक्ट्रॉनिक संसाधन ऐसी सामग्री है जिसमें विषय वस्तु तक पहुँचने के लिए कंप्यूटर के माध्यम की आवश्यकता होती है। ऑनलाइन व ऑफलाइन दोनों संसाधन जैसे सीडी रोम ई संसाधनों की क्षेत्र सीमा के अंतर्गत आते हैं। ई संसाधन पद से अभिप्राय उन सभी उत्पादों से है जिनको कंप्यूटर ग्रंथालय कंप्यूटर नेटवर्क द्वारा प्रदान करता है। तो अब हम इस विषय में ये जानने की चेष्टा करेंगे कि ई संसाधन का अर्थ क्या है और इनका प्रयोग कैसे किया जाता है। जैसा कि हमने जाना कि ई संसाधन वह सामग्री है जो कंप्यूटर के माध्यम से उपलब्ध होती है। तो आज के परिवेश में कंप्यूटर, मोबाइल, लैपटॉप आदि ऐसे माध्यमों का प्रयोग करके हम ई संसाधनों के प्रयोग को और वहाँ तक पहुँच सकते हैं। ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों संसाधन, इसका अर्थ ये है कि आप यदि इंटरनेट आपके पास उपलब्ध नहीं है तो इसका अर्थ ये नहीं है कि आप ई संसाधनों का प्रयोग ना कर सकें।
सीडी रोम के माध्यम से भी आप इलेक्ट्रॉनिक सूचना को एक्सेस कर सकते हैं, उसको जान सकते हैं, उसको ले सकते हैं। तो हमने ये जाना कि ई संसाधन ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों माध्यम से प्राप्त किए जा सकते हैं। वर्तमान में ग्रंथालय इन सभी संसाधनों को प्रदान करने का कार्य कर रहा है। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों माध्यम से ग्रंथालय पूर्ण रूप से अपने यूजर्स को, अपने पाठकों को ई सूचना प्रदान कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक सूचना प्रदान करने का कार्य कर रहे हैं। ई संसाधनों की परिभाषा पर बात करते हैं। इलेक्ट्रॉनिक संसाधनों को ऑनलाइन सूचना संसाधनों के नाम से भी जाना जाता है। इसके अंतर्गत ग्रंथपरक डाटाबेस, इलेक्ट्रॉनिक संदर्भ पुस्तक, समग्र पाठ्य पुस्तकों के लिए सर्च इंजन एवं डेटा के डिजिटल संग्रह शामिल हैं। इनमें वह डिजिटल सामग्री भी शामिल है जिसमें उन्हें सीधे कंप्यूटर पर ही उत्पादित किया जा सकता है। अब इसको जानने की चेष्टा करेंगे कि डिजिटल सामग्री को सीधे कंप्यूटर पर, पर कैसे उत्पादित किया जाता है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जब कंप्यूटर पर हम कार्य करते हैं तो कंप्यूटर पर हम अपनी सूचनाओं को जब टाइप करते हैं, सूचनाओं को क्रिएट करते हैं, उत्पादित करते हैं, उसका निर्माण करते हैं, तो उसका जो फॉर्म होता है, उसका जो स्वरूप होता है, उसको डिजिटल फॉर्म कहा जाता है। तो इसका अर्थ सीधा यह है कि डिजिटल सामग्री का अर्थ यह है कि कंप्यूटर पर कार्य करने वाला जो भी उत्पाद वहां से उत्पन्न होगा उसको डिजिटल फॉर्म कहा जाएगा, उसको डिजिटल इंफॉर्मेशन कही जाएगी। ई संसाधनों के प्रकारों के बारे में बात करते हैं। ई संसाधनों के प्रकार निम्न प्रकार से हो सकते हैं, जैसे कि ई पत्रिकाएं, डाटाबेस, मैगजीन्स, विश्वकोश, समाचार पत्र, समसामयिकियां या उनमें प्रकाशित लेख एवं मुद्रित संसाधन जिन्हें स्कैन तथा डिजिटल रूप में परिवर्तित किया जा सकता है। जैसा कि अभी हमने चर्चा की कि ई संसाधनों के प्रकार क्या-क्या हो सकते हैं, तो वह सारी सूचना जो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में या इलेक्ट्रॉनिक रूप में उपलब्ध है वह डिजिटल इंफॉर्मेशन है, वह इलेक्ट्रॉनिक संसाधन के रूप में जानी जा सकती है। स्कैन करके भी इलेक्ट्रॉनिक सूचना को उत्पादित किया जा सकता है। जैसा कि हम जानते हैं कि कुछ पुस्तकें जिनको हम रेयर बुक्स कहते हैं, जो मार्केट में या उपलब्ध नहीं हैं, तो उनका हम डिजिटाइज करते हैं और जब हम उनको डिजिटाइज करते हैं तो उनका रूप बदल जाता है, तो वह डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है, उनको हम ई संसाधन भी कह सकते हैं।
अभी आप देख सकते हैं ई पत्रिका एवं समाचार पत्र का उदाहरण, जो चित्र आपके सामने है, एक नेचर पत्रिका है और दूसरा समाचार पत्र का स्वरूप है। यह नेचर पत्रिका इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में है, इलेक्ट्रॉनिक रूप में है और समाचार पत्र भी इलेक्ट्रॉनिक स्वरूप में है। इसमें हमें सारी वह सूचना उपलब्ध है जो कि ऑफलाइन माध्यम से या जिसको हम कहते हैं हार्ड कॉपी के में उपलब्ध होती है, वैसे ही ई फॉर्म में या इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में यह सूचना उपलब्ध की जाती है, कराई जाती है। धन्यवाद।